फ्रेंड्स गुलाब किसी भी रंग का क्यों ना हो, किसी भी वेराइटी का क्यों ना हो, किसी भी साइज का क्यों ना हो हमारे सभी गार्डनर फ्रेंड्स को बहुती ज़्यादा पसंद आता है और जब बात होती है winter season की गुलाब की तो winter season में गुलाब अपने full bloom पे होता है winter season में बिना किसी care के भी गुलाब अच्छे से bloom करता है बहुत जादा numbers के साथ लेकिन अगर आप उसकी थोड़ी सी जादा care कर देंगे थोड़ा सा ख्याल रख लेंगे और आपको अच्छे से bloom इसमें मिल जाएगा और सबसे number one पे जो care आती है वो आती है इसकी pruning अक्टूबर का महिना चल रहा है इस महिने में करनी होती है आपको अपने गुलाब पी अच्छे से pruning इस वीडियो में मैं आपको बताने वारा हूँ कि आपको pruning क्यों करनी है कैसे करनी है और उससे क्या-क्या फायदे होने वाले हैं फ्रेंड्स आपको एक चीज हमेशा याद रखनी होगी कि गुलाब के पौधे में फूल जो आते हैं वो हमेशा नई ग्रोथ पे आते हैं जिसमे नई नहीड ब्रांच से निकलती हैं उनमें ही अच्छे मांट में फूल आपको देखने को मिलेंगे फ्लावरिंग बर्स आपको नई ग्रोथ में ही जादा देखने को मिलेंगे लेकिन लिगर यह क्भार यका बार जब आपका फूल अच्छे से खिल कुझ खोड़ किरकर इस ब्रांट को ambiguous कट कर देते हैं तो तक है फिर यह नहीं नहीं ब्रांचस को निकलना e ap लेकिन अक्टूबर के महीने में आपको इसे hard prune करना होता है, hard prune से मेरा मतलब यह है कि इसकी जितनी भी branches हैं जो जिसमें फूल आ चुके हैं, जो पतली हैं, खमजोर हैं, इस तरह से, जो कुछ time के बाद, पुरानी होने के बाद कुछ branches सूख जाती हैं उन्हें, इस तरह की branches, जो की सूख चुकी हैं, इन्हें हमें cut करके हटा देना होता है, अपने plant की pruning करने से पहले आपको अपने जो भी टूल आप यूज़ कर रहे हैं, उससे इस्ट्रलाइज करना बहुत ही ज़रूरी होता है, उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं, hydrogen peroxide, rubbing alcohol को, और ये दोनों चीज, आपको किसी भी medical store पे easily मिल जाएंगे, 10 से 20 रुपए का ए कोई भी एक चीज, या फिर अगर आपको ये दोनों चीज भी नहीं मिलती है, तब आप एक लाइटर भी ले सकते हैं, rubbing alcohol से आप अपने टूल की अच्छे से सफाई कर सकते हैं, या फिर आप अपने लाइटर से अपने टूल को गरम करके उसे इस्टरलाइज कर सकते हैं, हलका सा एंगर लेकर आपको अपनी प्रूनिंग करनी होती है, कभी भी प्रूनिंग आप बिल्कुल फ्लैट ना करें, और हम इसा प्रूनिंग नूड एरिया से थोड़ा सा ऊपर करें, क्योंकि नूड एरिया से लगवग 5-6 दिन के बाद आपको नई नई बट्स देखने को मिलना सुरू हो जाएंगी, एक बार अच्छे से प्रूनिंग करने के बाद आपको अपने प्लांट को फर्टलाइजर की भी जरूरत पड़ेगी, तो आप एक बार अच्छे से प्रूनिंग कर देंगे, उसके बाद अपने प्लांट को अच्छे मांट में फर्टलाइजर देंगे, और फर्टलाइजर पर मेरा अलग सी डिटेल वीडियो मेरे चैनल पर अवलेबल है, अगर आपने नहीं देखा तो लिंक आरी उपर कार्ड में आप जा करके उसे क्लिक करके देख सकते हैं, और फर्टलाइजर देते समय मैंने उस वीडियो में भी मैं आपको बताया हुआता, कभी भी बिल्कुल प्लांट से सटके आपको फर्टलाजर नहीं देना है, इससे आपकी रूट्स भी प्रून हो जाएंगी जो एक्षा रूट्स हैं वो भी अच्छे माउंट में प्रून हो जाएंगी एक बार गुड़ाई करने के बाद एक प्लांट के चाहरो तुरफ एक खें बना लेंगे और इसी रिंग में अपना फट्लाइजर देंगे लगएet कमिवां में ँख लुड़े और लोड़ेंगा यको ऐट है अर्म पानी की यह ओलम हमानीरे टि़ेंगे लगबग 15 दिन के बाद आपको इस तरह से लाल लाल पत्तियों के साथ इसमें नई नी ब्रांच देखने को मिल जाएगी और इस ब्रांच में काफी ज्यादा नंबर्स में आपको फ्लावरिंग बड़ भी देखने को मिलेंगे जिसमें ब्लूम काफी अच्छी होती है काफी ज़्यादा मौइस्टर ले चुके होते हैं फंगस लग चुका होता है और प्रूनिंग करने के बाद इसमें बिलकुल पत्याप अब भटा जेते हैं ब्रांच साई हटा जाते हैं तो इसमें हवा जाती है धूप जाती है और जो फंगस वाले जिदीज होती हैं जो हल यह से घलना शूर जाती है वह बिलकुल सूख के ड्राइब परत होती है तो फंगस वाले दिक्कत हमारे प्लान्ट से दूर हो जाती है हमारा प्लांट सेफ में आ जाता है नईनी ब्रांचे ता आती है जिसमें काफी ज़्यादा नंबर्स में और काफी बड़े साइच के फूल खिलते हैं तो उम्मेद करता हूँ फ्रेंड्स आपको यह वीडियो मेरा अच्छा लगा होगा अगर आपको वीडियो मेरा अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलें कोई भी सवाल है कोई भी सुज़ाव है ताब उझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछे फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ अब तक के लिए गुद्बाइ और टेक केर